यह है आपका अपना चैनल my portal. साथियों, आज हम बात करते हैं सत्र बाईस तेईस के गणवेश की। किस तरह के आदेश शासन द्वारा जारी किए गए हैं, उस आदेश में क्या लिखा हुआ है और कौन से महत्वपूर्ण आदेश इस सत्र के लिए जारी हुए हैं, आज की वीडियो में हम आपको क्रमशः ये भी बताएंगे। क्या रहेगी प्रक्रिया वितरण की, किस तरह से गणवेश तैयार होगी, किस तरह से पोर्टल पर उसकी एंट्री होगी और किस तरह से बच्चों का सत्यापन होगा, आज के वीडियो में ये भी हमने आपके लिए तैयार किया है। इसके साथ साथ कलर कॉम्बिनेशन क्या होगा, कितने तरह के कॉम्बिनेशन शासन द्वारा निर्धारित किए गए हैं और बच्चों को कैसे गणवेश मिलेगी, इन सभी चीज़ों को हमने आज की वीडियो में तैयार किया है। करते हैं तैयारी आप तक दिखाने की। तब तक आपसे अनुरोध है, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो एक बार ज़रूर कर लीजिए। इस पर जो भी गणवेश वितरण का कार्य किया जाना है और वो होना है जीविका पोर्टल के माध्यम से, जिस तरह से आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, इस पर लॉगिन करके अलग-अलग विभागों को अलग-अलग जिम्मेदारियां सौंपी गई हैं। इसी पोर्टल से पूरा कार्य किया जाएगा। लेकिन पोर्टल के अंदर चलने से पहले हम आपको बता देते हैं तीन महत्वपूर्ण आदेश जिनके बारे में आपको जानना बहुत ज़रूरी है। और ये पहला आदेश है rajyashikshakendra का सेवन वन डबल ज़ीरो जो कि 22 दिसंबर को आया था। दूसरा आदेश सेवन वन डबल सिक्स जो कि 26 दिसंबर को आया था और पंचायत एवं ग्रामीण विकास का आदेश बारह एक सौ छप्पन जो कि 17 नवंबर 22 को आया था। चलिए क्रम से देखते हैं आदेशों को और फिर उसके बाद दिखाते हैं कि क्या ऑनलाइन प्रक्रिया है, उसमें क्या-क्या कठिनाइयाँ आती हैं, किस तरह से किस-किस स्तर पर ये काम को पूरा किया जाना है। पहला आदेश rajyashikshakendra का इकहत्तर सौ बाईस बारह का पत्र के माध्यम से कहा गया है कि सत्र बाईस तेईस में कक्षा एक से चार और कक्षा छह से सात के और इन छात्रों में से सीएम राइज स्कूल के छात्रों को छोड़कर गणवेश प्रदाय किया जाना है। और पत्र में आगे लिखा हुआ है कि संदर्भित पत्र के माध्यम से सत्र बाईस तेईस में गणवेश प्रदाय के संबंध में विस्तृत दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। शासन के निर्णय अनुसार सत्र बाईस तेईस में कक्षा एक से चार और छह से के छात्रों को स्व सहायता समूह यानी एसएचजी के माध्यम से गणवेश प्रदाय किया जाना है और इस कार्य के लिए राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन को नोडल विभाग नियुक्त किया गया है। अतः शासन के निर्णय अनुसार गणवेश प्रदाय के संबंध में आवश्यक कार्रवाई करने का कष्ट करें। और ये पत्र समस्त कलेक्टर्स को संचालक महोदय rajyashikshakendra के द्वारा जारी किया गया है। अब देखते हैं अगला पत्र। ये पत्र है सेवन वन डबल सिक्स छब्बीस बारह का और इसमें कुछ निर्देश तकनीकी भी दिए गए हैं, कुछ प्रशासनिक निर्देश भी हैं, ये भी हम देख लेते हैं। पत्र में लिखा हुआ है कि बाईस तेईस में गणवेश वितरण से संबंधित कार्य मैप आईटी द्वारा एसएचजी जीविका पोर्टल तैयार किया गया है। एसएचजी जीविका पोर्टल में राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन, राज्य शहरी आजीविका मिशन एवं स्कूल शिक्षा विभाग के पृथक पृथक दायित्व निर्धारित हैं। स्कूल शिक्षा विभाग द्वारा एसएचजी जीविका पोर्टल के अंतर्गत मुख्यतः निम्न अनुसार कार्य किए जाने हैं। पहला कार्य, जिला परियोजना समन्वयक के द्वारा ब्लॉक यूजर के रूप में विकासखंड स्तरीय अधिकारी को ऐड करना। दूसरा, स्कूल में छात्रों की संख्या को अद्यतन करना और सत्यापित करना। और तीसरा है एसएचजी को जारी होने वाले ऑर्डर एवं गणवेश वितरण की स्थिति की मॉनिटरिंग एवं सत्यापन। और ये आदेश भी जारी हुआ था संचालक महोदय का rajyashikshakendra भोपाल से। इसके बाद अगला आदेश हम आपको बताते हैं और ये आदेश है पंचायत एवं ग्रामीण विकास का बारह एक सौ छप्पन, जो कि सत्रह नवंबर बाईस को आया था। आइए देखते हैं इस आदेश को भी। और इसमें भी विस्तृत निर्देश गणवेश और सिलाई के संबंध में दिए गए हैं। पत्र के महत्वपूर्ण बिंदु हम आपको पढ़कर बता देते हैं। पत्र के बिंदु क्रमांक चार में लिखा हुआ है कि राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन द्वारा यह राशि सीधे समूह या संगठन के खाते में जारी की जाएगी। बिंदु क्रमांक चार दशमलव एक में लिखा हुआ है कि पोर्टल से प्राप्त ऑर्डर की पचहत्तर प्रतिशत राशि अग्रिम रूप से समूहों या संगठनों को प्रदान की जाएगी। 4.2 में लिखा हुआ है कि प्राप्त राशि का 25 प्रतिशत द्वितीय किस्त होगा, जो कि समूह संगठन द्वारा प्रदायकर्ता के ऑर्डर की शत प्रतिशत सामग्री की आपूर्ति उपरांत भुगतान की जाएगी। एक और महत्वपूर्ण बात पत्र के चार दशमलव चार बिंदु पर लिखी हुई है कि गुणवत्ता, डिलीवरी एवं अन्य विसंगतियों के आधार पर दंड की राशि का प्रावधान एमओयू अनुसार प्रदायकर्ता पर लागू होगा। बिंदु क्रमांक पाँच में गणवेश के मापदंड, डिजाइन, कलर एवं गुणवत्ता के संबंध में कुछ निर्देश दिए गए हैं, वो भी हम आपको बता देते हैं। पाँच दशमलव एक मापदंड के संबंध में है। इसमें लिखा हुआ है, भारतीय मानक ब्यूरो के स्पेसिफिकेशन के अनुसार कपड़े में पॉलिस्टर विस्कोस अथवा पॉलिस्टर कॉटन ब्लेंडेड यार्न का उपयोग किया जाए, जिसमें पॉलिस्टर की मात्रा चौंसठ से सत्तर राशि तथा कॉटन विस्कोस तैंतीस राशि होना चाहिए। रोटो कपड़े का उपयोग ना किया जाए। पाँच दशमलव दो में डिजाइन के संबंध में उल्लेख है कि प्राथमिक शाला की बालिकाओं के लिए ट्यूनिक एवं शर्ट के साथ लेगीज को एक जोड़ी गणवेश माना जाएगा एवं बालकों को हाफ पैंट एवं हाफ शर्ट को एक जोड़ी गणवेश माना जाएगा। माध्यमिक शाला की बालिकाओं के लिए सलवार कुर्ता एवं जैकेट तथा बालकों के लिए फुल शर्ट एवं फुल पैंट को एक जोड़ी गणवेश माना जाएगा। प्रत्येक बालक एवं बालिका को दो जोड़ी गणवेश दिया जाना अनिवार्य होगा और इसके लिए जो डिजाइन है वो भी आगे हम आपको बता देते हैं। और कलर के संबंध में जो निर्देश हैं वो भी सुझावात्मक हैं। पहला नेवी ब्लू पैंट सलवार के साथ स्काई ब्लू शर्ट या कुर्ता। दूसरा है डार्क ग्रे पैंट के साथ रेड लाइन शर्ट, ये प्राथमिक शाला के बच्चों के लिए है। छात्राओं के लिए जिस कलर का लोअर कपड़ा होगा उसी कलर का जैकेट भी होगा। एक और महत्वपूर्ण बिंदु है जिसको हम आपको पढ़ के बताते हैं, ग्यारह दशमलव दो। इस बिंदु में लिखा हुआ है कि निर्मित गणवेश पैकिंग उपरांत संबंधित शालाओं के प्राचार्य अथवा प्रभारी तक पहुंचाने की जिम्मेदारी संबंधित स्व सहायता समूह संगठनों की होगी। प्राचार्य प्रभारी द्वारा गणवेश प्राप्त कर इसकी पावती एस का पोर्टल पर एंट्री की जाएगी। ग्यारह दशमलव तीन बिंदु भी आप एक बार सुन लीजिए। तीन दिवस के अंदर स्कूल द्वारा रिजेक्शन की जानकारी संबंधित समूह संगठनों को दी जाएगी, जो सात दिवस के अंदर आवश्यक सुधार कर पुनः स्कूल को गणवेश प्रेषित कर शेष शत प्रतिशत गणवेश की पावती पोर्टल पर दर्ज करेंगे। तीन दिवस के भीतर रिजेक्शन अथवा प्राप्ति की जानकारी अप्राप्त होने पर वितरण 100 प्रतिशत पूर्ण माना जाएगा। बिंदु क्रमांक तेरह में कुछ इस तरह से लिखा हुआ है कि संगठनों को अंतिम किस्त की शेष 25 प्रतिशत राशि, गणवेश आपूर्ति की पावती, सत्यापन, कपड़े की जाँच रिपोर्ट, उपयोगिता प्रमाण पत्र एवं गुणवत्ता समिति की रिपोर्ट प्राप्त होने के उपरांत मिशन से 30 दिवस के भीतर जारी की जाएगी। और ये पत्र जारी हुआ है अपर सचिव महोदय का, मध्य प्रदेश शासन, पंचायत एवं ग्रामीण विकास विभाग से। और साथ ही इस पत्र में सुझावात्मक dress भी दी हुई है, जैसे आप देख रहे हैं मिडिल स्कूल के बच्चों की इस तरह से dress होगी और प्राथमिक शाला के बच्चों के लिए इस तरह से dress का पैटर्न दिया हुआ है। और जो सुझावात्मक dress दी है प्राथमिक शाला की बालिकाओं के लिए, उसमें हाफ शर्ट दी हुई है, साथ में ट्यूनिक है और साथ में लेगी भी है। अब हम देख लेते हैं प्राथमिक शाला के बच्चों की। इसमें बालक के लिए हाफ पैंट और हाफ शर्ट दी हुई है। तो साथियों, इस तरह से आपने देखा, ये तो थे शासन के तीन महत्वपूर्ण पद जिस पर बहुत कुछ जिम्मेदारी निर्भर करती है गणवेश वितरण के लिए। बहुत सारे निर्देश हैं जो आपने समझ लिए। अब एक नज़र हम ये भी देख लेते हैं कि ऑनलाइन काम किस तरह से होता है। इस तरह से एस एच जी जीविका पोर्टल हमारे सामने आ जाएगा। इसकी वेबसाइट है S H G Jeevika M P dot G O V dot in. यहाँ पर जाकर आपको लॉगिन करना है। इस तरह से विभागीय लॉगिन लिखा हुआ है। लॉगिन करेंगे तो आपको यहाँ पर अपना यूज़र नेम, यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड और ये जो कैप्चा कोड है आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। अगर आप पुराने यूज़र्स हैं और आपके पास पासवर्ड नहीं है तो आप यहाँ जो नीचे फॉरगेट पासवर्ड है यहाँ पर जाकर आप इसको अपने पासवर्ड को फॉरगेट कर सकते हैं। अगर आप नए वीआरसी हैं और आपके पास यूज़र आईडी पासवर्ड नहीं है तो इसके लिए आपको ज़िले से संपर्क करना होगा और वहाँ से आप अपना यूज़र आईडी पासवर्ड नया क्रिएट करवा सकते हैं, नए यूज़र को ऐड करा सकते हैं। चलिए लॉगिन कर लेते हैं। लॉगिन करने के बाद कुछ इस तरह की स्क्रीन आपके सामने आ जाएगी। डैशबोर्ड के बाद आप देखेंगे दूसरा ऑप्शन है स्कूल इन्फॉर्मेशन का। आप इस पर क्लिक कर लीजिए। क्लिक करने के बाद इस तरह से आपको नया पेज ओपन हो जाएगा, कुछ इन्फॉर्मेशन स्कूल की आ जाएंगी। जो काम करना है वो हम आपको संक्षिप्त में बता देते हैं। इस पूरी लिस्ट में आपका सत्यापन कार्य लगातार चल रहा होगा, आप करते जा रहे होंगे। यहाँ पर आप udise कोड के हिसाब से भी सर्च कर सकते हैं। इसके बाद स्क्रीन पर जो रो दिख रही हैं, आप इसकी संख्या भी बढ़ाना चाहते हैं तो आप यहाँ पर रो संख्या भी बढ़ा सकते हैं। कंट्रोल एफ का यूज़ करके आप udise कोड को सर्च करके एंट्री कर सकते हैं। इसके साथ साथ यहाँ पर एक फिल्टर ऑप्शन भी दिया है, आप फिल्टर ऑप्शन का यूज़ भी कर सकते हैं। यहाँ पर आपको सत्र बाईस तेईस पे काम करना है तो सत्र को बाईस तेईस लिखना है। अगर आप रूरल अर्बन को अलग अलग फिल्टर में लेना चाहते हैं तो आप तो आप इसका फिल्टर भी लगा सकते हैं। इसके बाद आदेश जारी हुआ है या नहीं हुआ है, इस पर भी आप फिल्टर लगा सकते हैं।
और डेटा वेरीफाइड आप कर चुके हैं या नहीं कर चुके हैं, इस पर भी आप फिल्टर लगा सकते हैं। क्योंकि जब डेटा वेरीफाइड हो जाता है तो उसके बाद करेक्शन नहीं हो पाता है, इसलिए हम जो भी फिल्टर लगाते हैं नो पर फिल्टर लगाते हैं कि हमारे कितने स्कूल वेरिफिकेशन को रह गए हैं। जैसे ही आप यहाँ फिल्टर लगाएंगे तो जितने भी अब लिस्ट आपको दिखेगी आपकी पेंडिंग स्कूल की लिस्ट होगी। चलिए इस पहले स्कूल को एडिट करके देखते हैं कि आखिर इसमें किस किस तरह की जानकारी हमसे एकत्रित की जा रही है, क्या हमें इस काम को करना है। इस स्कूल के लास्ट में आप जाएंगे तो यहाँ पर एक एक्शन बटन आपको मिलेगा, आपको इस एक्शन बटन को क्लिक करना है। एक्शन बटन क्लिक करने के बाद आप देखेंगे इस स्कूल की जो इंचार्ज है उनका नाम यहाँ पर आ रहा है, मोबाइल नंबर भी यहाँ पर डिस्प्ले हो रहा है और शाला प्रतिनिधि का पद यहाँ पर पोस्ट भी आ रही है। ये सारी डिटेल्स आदेश में प्रिंट होगी और जब सामग्री वितरण की जाएगी तब इसी नंबर पर कांटेक्ट समूह के द्वारा किया जाएगा। इसलिए ये जानकारी बहुत महत्वपूर्ण है, इसको हमें सही सही फिलअप करना है। इस-, इसके साथ अन्य भी कुछ उपयोग हैं शिक्षक की जानकारी के, इसलिए एक बार ध्यान से इसको आपको सही करना है। नीचे छात्र संख्या लिखकर आ रही है, चूँकि ये प्राथमिक स्कूल है इसलिए संबंधित स्कूल में 1 से 4 तक की कक्षाएं ही दिख रही हैं। एडिट करने के लिए आपको इस तरह से एक्शन बटन का यूज़ करना है। आप एक्शन बटन पर क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप इस पर करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर कक्षा 1 के यहाँ पर छात्र लिखे हुए हैं, यहाँ पे छात्राएं लिखी हुई हैं। इस छात्र छात्राओं को आपको वास्तविक संख्या के हिसाब से अपडेट करना है। ये जो फिगर आ रहा है ये एक्चुअल मैपिंग से फिगर आ रहा है। अगर मैपिंग अधूरी है, मैपिंग छूटी हुई है, अन्य राज्यों के बच्चे पढ़ते हैं जिनकी मैपिंग आपके द्वारा अभी तक नहीं की गई, इस, इस तरह की बहुत सारी सिचुएशंस शाला में हो सकती हैं। तो आपको यहाँ पर वास्तविक छात्र संख्या भरना है जो वास्तविक कक्षाओं में दर्ज है और इसके बाद आपको यहाँ पर सबमिट बटन का उपयोग कर देना है। और जैसे ही आप ये सारी कक्षाओं की जानकारी भर देंगे तो अंत में सत्यापित बटन है, आपको इसको क्लिक करेंगे तो ये स्कूल वेरीफाइड हो जाएगा, सत्यापित हो जाएगा। उम्मीद है आपको जानकारी पसंद आई होगी, उम्मीद है आपको जानकारी समझ आई होगी। फिर भी कोई बिंदु हमसे रह गए हों और आप पूछना चाहते हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, हम उसका उत्तर ज़रूर देंगे। मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।